आज की इस वीडियो के अंदर हम unboxing एंड रिव्यू करने वाले हैं ये 49 मिलीमीटर के uv filter को, जो कि मैंने परचेज किया था मेरे प्राइम लेंस के लिए। आगे इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि ये uv filter को मैंने कहाँ से परचेज किया था और कितने में मैंने बाई किया था। एंड वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को कुछ तस्वीरें दिखाऊंगा, जो कि कुछ तस्वीरें जो है uv filter के साथ मैंने क्लिक किया है एंड कुछ तस्वीरों को मैंने जो है विदाउट uv filter से क्लिक किया है। तो मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। So hey everyone, Darshan is here with another tech video. And अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब करके उस नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा। So without wasting any time चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ कि इसके फ्रंट साइड के ऊपर यहाँ पे लिखा है इसके कुछ फीचर्स, जिसके अंदर यहाँ पे लिखा है filter का साइज़ जो कि है 49 mm एंड उसके बाद यहाँ पे लिखा है ग्लास का थिकनेस जो कि है 1.8 मिलीमीटर। उसके साथ यहाँ पे फ्रेम का थिकनेस दिया है 3.2 मिलीमीटर। यहाँ पे लिखा है कि ये क्या मल्टी कोटिंग है, तो या डेफिनेटली ये जो है uv filter मल्टी कोटिंग है। दोस्तों अगर मैं बात करूँ इसके रेजिस्टेंस एंड कोटिंग के बारे में, तो यहाँ पे लिखा है scratch, water, oil and dust proof. By the way दोस्तों इस uv filter को मैंने परचेस किया था अमेजोन स्टोर से एंड ये करीब मुझे पड़ गया था थ्री सेवेंटी रुपीज़ के अंदर। और मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि ये जो uv filter है वो आता है हाइफिन कंपनी की तरफ से एंड यहाँ पे इस बॉक्स के ऊपर लिखा है ट्रांसमिशन वैल्यू 99%। चलिए दोस्तों इस बॉक्स को हम जल्दी से करते हैं ओपन एंड देखते हैं इसके अंदर हमें कौन से टाइप का जो है uv filter देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों इस uv filter के अंदर सबसे पहले आपको यहाँ पे एक पेम्पलेट मिल जाएगा जो कि हाइफिन कंपनी की तरफ से है और यहाँ पे उसके हाइफिन कंपनी के जो भी डिटेल्स है, यानी कि व्हाट्सएप नंबर, उसकी वेबसाइट एंड अमेजन स्टोर के ऊपर उसका जो है स्टोर, वो सब डिटेल्स आपको यहाँ पे दिया गया है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको एक छोटा सा बुकलेट मिल जाएगा जिसके अंदर आपको uv filter के बारे में यहाँ पे इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। एंड लास्ट में मैं अगर बात करूँ तो आपको कुछ इस प्रकार का जो है डब्बा मिल जाएगा जिसके अंदर आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपका जो uv filter है यहाँ पे कुछ इस प्रकार से यहाँ पे पैकिंग किया गया है। चलिए दोस्तों तो जल्दी से मैं इसको ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ मैं uv filter को। दोस्तों तो कुछ इस प्रकार का जो uv filter है मेरे हाथ में है एंड अगर मैं बात करूँ उसके वेट के बारे में तो इसका जो वेट है वो ना के बराबर है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो उसका जो थिकनेस है वो भी बहुत ही स्लिम बनाया गया है। एंड जैसे कि यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ कि इस uv filter के ऊपर लिखा है hyphen pro M C U V 49 millimetre. दोस्तों अगर इस uv filter को आप गौर से देखोगे तो यहाँ पे इसकी जो फ्रंट सरफेस है उसके ऊपर आपको यहाँ पे एक कोटिंग नजर आएगा जो कि है ग्रीन कलर का। एंड इस uv filter को वो बहुत ही शानदार जो है एक लुक प्रोवाइड कर देता है। बाय the way दोस्तों ये जो uv filter है वो 16 लेयर से बना हुआ है जिसके बारे में मैं अभी आपके साथ डिस्कस करूंगा। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो इस तस्वीर के अंदर यहाँ पे इस uv filter का जो मैन्युफैक्चरिंग है वो है 16 लेयर कोटिंग का, जिसके अंदर जो सबसे पहला यहाँ पे कोटिंग दिया है वो है वाटरप्रूफ। उसके अलावा यहाँ पे आपको protective glass, PVA polarizer and इस प्रकार का जो है कोटिंग आपको यहाँ पे इस filter के ऊपर देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों इसके अलावा मैं अगर बात करूँ तो ये हाइफिन का uv filter आपके लेंस को प्रोटेक्ट करेगा धूल मिट्टी एंड यहाँ पे स्क्रैचेस से। उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो तस्वीर के अंदर कुछ और भी यहाँ पे इस uv filter के फायदे यहाँ पे जो है मेंशन किया गया है, जिसके अंदर सबसे पहला यहाँ पे दिया गया है एंटी फिंगरप्रिंट, सेकंड यहाँ पे है वाटरप्रूफ, थर्ड यहाँ पे दिया है एंटी स्टेटिक एंड लास्ट में आपको यहाँ पे दिया है anti oil. By the way दोस्तों इस uv filter का अगर मैं डिज़ाइन के बारे में बात करूँ तो इस uv filter को जितना हो सके उतना यहाँ पे स्लिम बनाने की कोशिश किया गया है। बाय the way दोस्तों आपको uv filter खरीदने के टाइम पे एक चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा, जो कि है इस लेंस का डायमीटर। तो यहाँ पे इस लेंस का जो डायमीटर है वो 49 मिलीमीटर है, तो आपको यहाँ पे सेम 49 मिलीमीटर का जो uv filter है वही आपको यहाँ पे परचेस करना पड़ेगा। अगर आप इससे ज़्यादा या फिर कम साइज़ वाला uv filter लेके आओगे तो इसके ऊपर जो है वो फिट नहीं होगा। चलिए दोस्तों हम जल्दी से हम इस प्राइम लेंस के ऊपर ये uv filter को यहाँ पे हम अटैच करते हैं, देखते हैं कि कैसा हमें ये जो लेंस है वो लेंस का लुक हमें फाइनल देखने के लिए मिलेगा। तो कुछ इस प्रकार से आपका uv filter को यहाँ पे रोटेट करना है एंड ये uv filter बहुत ही आसान तरीके से अपने जो लेंस है वो लेंस के ऊपर फिट हो जाएगा। एंड जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कुछ इस प्रकार का जो लुक है आपको फाइनली देखने के लिए मिल जाएगा। uv filter को लगाने के बाद अगर आप इस कैप को इस लेंस के ऊपर लगाना चाहते हो तो भी आप यहाँ पे जो है इस कैप को बड़े आसान तरीकों से इस लेंस के ऊपर जो है लगा सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपने यहाँ पे एक बार uv filter को अटैच कर दिया एंड ज्वाइन कर दिया तो आप यहाँ पे जो है इसका कैप को यहाँ पे जो है अटैच नहीं कर सकते हो। डेफिनेटली आप जो है uv filter के बाद भी आप यहाँ पे जो है कैप अपने लेंस के लिए यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने अर्लियर आप लोगों को बताया था कि ये uv filter को मैंने परचेस किया था अमेजन स्टोर से एंड इसका जो कीमत है वो है थ्री सेवेंटी रुपीज़। चलिए दोस्तों हम इस uv filter को हमारे लेंस के ऊपर लगाते हैं एंड यहाँ पे हम कुछ तस्वीरें जो है क्लिक करेंगे, जिसके अंदर आपको कुछ तस्वीरें जो है विदाउट uv filter को मैं आपको दिखाऊंगा एंड कुछ तस्वीर जो है यहाँ पे uv filter को इस लेंस के ऊपर जो है फिट करके आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो इस तस्वीर के अंदर ये जो रिंग लाइट है वो रिंग लाइट को मैंने जब क्लिक करने की कोशिश किया तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ग्रीन कलर का जो शेडिंग है वो भी आपको यहाँ पे फोटो के अंदर कुछ हिस्से में देखने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू में जब आप कोई भी ब्राइट एरिया को क्लिक करते हो इस uv filter के साथ तो आपको यहाँ पे जो शेडिंग है वो शेडिंग का भी इफेक्ट आपके तस्वीर के ऊपर जो है देखने के लिए थोड़ा सा हल्का सा मिल रहा है। अदरवाइज दोस्तों ये uv filter मुझे एवरी पर्सपेक्टिव से जो है, अ, मुझे ठीक ठाक लग रहा है। बाय the way दोस्तों इस uv filter को अगर आप परचेस करने में इंटरेस्टेड हो देन आपको यहाँ पे इस uv filter का जो बेस्ट बाय लिंक है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा, जहाँ से आप डायरेक्टली उस लिंक के ऊपर क्लिक करके इस uv filter को बाय कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अभी हम देखते हैं फाइनल आउटपुट यानी कि तस्वीर को।